Hello everyone, साथियों, बिहार DLAIR INTERNESS EGEM, जैसा कि आपको पता होगा साथियों, बिहार DLAIR INTERNESS EGEM में आपके जो हिंदी के question रहते हैं, ये अच्छे खासे प्रशन आते हैं, तो इसका हम देखेंगे कि आखिर हिंदी से जो हमारा topic जो है, ये selected topic कौन-कौन से हैं, साथी साथ आपको ब करना होगा, तो आज का session क्रिया को लेकर हम पढ़ेंगे, और अच्छे से देखेंगे कि आखिर क्रिया से कैसे पश्चन आपी परिक्षों में पूछे जाते हैं, तो एक एक करके हम जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आज हम पढ़ने वाले हैं क्रिया, क्रिया यानि क्या होता है, जैसे आपको बता दू, नाम सी असपस्ट है, ये क्रिया कसम बाले नहीं होता है, ये कसम बाले क्रिया मत सोचे का, किसम जो खाते हैं, ये काते हैं कि हम अपनी क्रिया कहते है, ये क्रिया नहीं होता है, क्रिया का मतलब होता है कार्ज करना, तो अगर कुछ भी अग पा रहे होंगे और इस स्कीन को आप देखने की कोशिस करेंगे यहाँ पैंसिल से क्या होता है पैंसिल से लिखने का कार्ज होता है तो लिखना क्या है लिखना एक क्रिया है लिखना क्या है क्रिया है जैसा कि यह पढ़ना हुआ तो पढ़ना क्या है पढ़ना एक क्रिया है क् पढ़ाई का कार्ज़ हो रहा है पैंसिल भॉक्स हमारा यह बनाने का काम हो ड़िक तो यह घर बनाना ₃ बनाना ₃ बनाना यह साज करना पढ़ना ₃ ऊना ₌ यह सब हमारा क्रियका कहला max यह सब्छा में आप आड़ते होंगे भरुठ ठेक तो ये पूरा सेसन कर्या को लेकर होने वाला हुआ और कर्या में कैसे एक्जामपल आपके प्रॉषन पूछे जाते हैं यह करके भी यह भी हम समझने की कोशिश करेंगे साथ ही देखेंगे कि आपकिर प्रॉषन जो है यह किस तरह के पूछे जाते हैं कभी देखा गहा है कि आपके क्रिया जो चप्टर है इसका सिधा आपसे पुछा जा सकता है कि इसका जिन सब्दों से यह पता चले कि कोई कार्ज हो रहा है या किसी के द्वारा किया जा रहा है उसे क्रिया कहता है यानि किसी काम को होने का बोध हो रहा है साथी साथ जिसके किसी के द्वारा अगर किया जाता है तो यह किरिया कलाता है जैसे खाना, जैसे नाचना, खेलना, पढ़ना, मरना, पीटना, सोना ये सबी आपके क्या है ये आपके क्या है भर्व है जिसे आप क्या कहते है हिंदी में आपका किरिया है काम हो रहा है किरिया जैसे एक्जामपल के तोर पर हम देखते हैं जिसमें कहता है राम खेल रहा है क्या राम क्या कर रहा है खेलने का कार यह हमारा किरिया हो रहा है मीना नाच रही है अली किताब पढ़ रहा है तो पढ़न मुके स्कॉलर जा रहा है तो जाना ये सभी हमारा क्या है ये सभी आपके किरिया के उदारन है एक्जामपल है तो इसी तरह के आपके जो पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा किरिया है तो आप इसे अच्छे से तो जवाब दे पाएंगे लेकिन किरिया के कुछ भेद होते तो ठिक तो उसको भी हम देखने के कोशिस करते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे जैसे आप कभी पूछा जा सकता है कि क्रिया के भेद कौन-कौन होते हैं और कर्म की आधार पे बात करता हूं तू कर्म की आधार पे और कर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया और राचना की आ राचना के अधार पे संजुक्त किरिया, नामधातु किरिया, पुर्वकालिक किरिया, प्रनार्थक किरिया, यह सभी का जो बेसिकली पुछा जाता है, यह उधारन के रूप में पूछा जाता है, कि यह प्रनार्थक किरिया का कोई दे देंगे और बताएंगे कि आपको यह क कौन सा किरया होगा ये फोर एक्जांपल के तोर पर आपके परिच्छों में पूछा यह सकता तो कभी यह भी के कर्म की अधार के कितने ना है होगे चार मुं हर्यां राचना की अधार पर यह और कर्मड़ przrom से यह लेकि 100 मतलब होता है 7 100 का मतलब होता है 100 मतलब 7 होता है कर्म यानि जिसमें कर्म लगा हूँ 100 कर्मक का मतलब होता है कर्म के साथ ठीक जैसे यह हमारा 100 कर्मक तो 100 मतलब होता है 7 100 मतलब क्या होता है 100 मतलब आपका 7 होता है यानि जिसमें कर्म के साथ अर्था जिसक्रिया का परभाब करता पर नो पढ़कर क्या किस पर पढ़ता है कर्म पर पढ़ता है उसे सकर्मक करते हैं कभी ये पूछा जा सकता है कि जिसक्रिया का परभाब करता पर नो पढ़कर कर्म पर पढ़ता उसे क्या कहते हैं उसे आपका क्या कहते हैं उसे आपका सकर्मक कहते हैं, यह प्रशन पूछा गया आपी परिक्षों में, जैसे मैं खुशी से हसता हूँ, नीता जो है यह खाना खा रही है, बच्चे जोरों से रो रहे हैं, स्याम फिल्म देख रहा है, राम आम खाता है, तुम एक किताब पढ़ती हो, यह हमारा जो है, यह सकर्मक क क्रिया का उदारन है, जो कि आपके परिक्षों में सीधे पूछे जाते हैं, अब हम औकर्मक क्रिया के कुछ उदारन जैसा कि आप इसकिन पर देख पा रहे होंगे, जिसमें हम औकर्मक क्रिया के प्रिवासा को लेकर पढ़ेंगे, औकर्मक क्रिया, औकर्मक कहता है कि नाम से ही ओ मतलब नहीं, ओ मतलब नहीं, यानि जिसमें कर्म नहीं हो, ओ मतलब नहीं, ठेक, का मतलब कर्म के बिना जिसमें कर्म क्या हो, नहीं हो, जिन किर्याओं के कर्म के जोहत नहीं परती है, जो प्रशन पूछने पर उतर नहीं देता है, उसे हम अकर्मक करते हैं, आपको पर पूदना, सोना, ठरना, उचलना, मरना, बढ़ना, खेलना, चमकना, बैठना, लजाना, यह सभी हमारे के हैयो कर्म किरिया के उदारण, जैसे वो जगता है, क्या जगता है, वो कूदता है, सोना, चमकता है, बच्चा हस रहा है, चुए उचल रहा है, मेरा भाई सो रहा है, कत किसमे कर्म कर्म किसमें रगता है सो कर्मक नम से है किया जिसमें कर्म वह खाना खा चुका है मीरा जो है यह माभारत पढ़ने लगी प्रेंका ने दूध पीली है मोहन नाचने लगा और राम जो है यह विद्याले से लोट आया यह सभी हमारा क्या है यह हमारा संजुक्त क्रिया के उदारन है यानि एक्जामपल है जिसे आप देख सकते हैं पूछा जाता है सबसे ज्यादा मैं लाश्ट में बात करूँगा कि प्रिनार्थक क्रिया जो मैं आपको समझाओंगा सबसे ज्यादा वही से पूछे जाता है क्रिया को छोड़कर संग्या सरबनान तथा बिशेशन से मिलकर बने संजुक्त क्रिया को नाम धातु क्रिया कर यह धातु के नाम से बने होते हैं इसे नाम धातु कहते हैं तो हाथ से हथियाना अपना से अपनाना लज्जा से लजाना बात से बतियाना सर्माना दुख से दुखाना चिकना से चिकनाना और लाटी से लठियाना यह सभी हमारा क्या हो जाएगा यह सभी नाम धातु क्या हो सातियों नाम धातु किरिया हो जाएगा क्योंकि नाम से ही असपस्ट है कि किरिया को छोड़ कर संग्या सर्बनान तथा बीसेशन से मिलकर बने संजुक्तिरिया को नाम सबसे ज्यादा लगा लेंगे क्योंकि पुर्व कालिक क्रिया हो यहीं से प्रिशन बनते हैं तो आप तरह से कह सकते हैं कि क्वेश्चन यहीं से छपेगा ठेक यहीं से पूछा जाएगा आपके परवेश परिशों में पुर्व कालिक क्रिया क्या उधारन आपको उसके परिवासा उधारन दोनों याद रखना होगा जब करता एक काम को समाप्त करके तुरन दूसरे काम में लग जाता है तब क्रिया पहले समाप्त हो चुके और उसे पुर्व कालिक क्रिया करते हैं जैसे पुजारी जी ने नहा कर पुजा किया क्या करके नहा कर पुजा किया चोर जो है ये समान चुरा कर भाग गया पहले चुरा कर फिर भाग गया वह खा कर सो गया खाना और सोना विद्यार्थी ने पुस्तक से देख सर उतर दिया लर्किया जो है पुस्तक पढ़कर जा परिवर्वकालिग क्रिया के इस परकार आपके क्या होंगे प्रशन Before में सबसे ज्यादा होट कोषचन है होट कोषचन की बात करता हूं तो होट कोषचन आपके परवेश whats from'S पर क्सым है यही मैस रहने वाले और मैं समानता हूं कि इस बार भी आपके परवेश पर उट्प्छव में यह कुश्चन जरूर पताग कर्वाना, पढ़ से चलता है, कि करता काम न आ करकर को इसे करवाना होता है, उसे प्रिनार्थ क्रिया के जिसे कर्वाना, पीलवाना पढ़वाना लिखवाना सुनाना या बोल्वाना य distorted करते हैं पिलवाता है या पिलवाती है मालिक नौकर से कार साथ करवाती है मतलब कहने का मतलब है मालिक जो है यह खुद काम नौकर करकर किसे करवाती है नौकर से करवाती है तो जो काम खुद नौकर करकर दूसरे से करवाती है उसे प्रिणार तक अध्यापक बच्चों से प परवाती है, मैंने राधा से पत्र लिखवाया, मैंने खुद नहीं लिखा, मैंने खुद नहीं लिखा, किसे लिखवाया, राधा से लिखवाया, तुमने माली से सिचाई करवाई, यानि खुद नहीं करके माली से सिचाई, राधा से कृष्ण नहीं बज़वाया, राधा न आपके प्रश्ण जो है, ये एक दो प्रश्ण जो पूछे जाएंगे, यहीं से प्रेनारतक किरिया से पूछे जाएंगे, आप इसे होट BBI कोस्चन लगा लिजेगा, आप इसे बार बार प्रैक्रिस कीजिएगा, और मैं ऐसा मानता हूँ, कि जब आपका एक सरकारी कोलेज म कीतारी करें, तो जो लोग तयारी करना चाहते हैं, बिहार इंसे जाम की नोट्स लेना चाहते हैं, दिहार DLA का समपूर नोट्स लेना चाहते हैं, तो मैं आपको बता दू कि आपको औफर चल रहा है 249 में, 249 में translates notes, जो कि complete notes,all subject का है, जो लोग लेना चाहते हैं, झाल झाल झाल